बिग बैटरी स्मार्टफून अडर 21,000 तो यार आज इसी टापिक की बात करेंगे तो बात करते हैं, नम्बो फाइब की बात करते हैं लेकिन नम्बो फाइब की बात करने से पहले भी मैं आपको इतनी चीज कहा देना जातु हूँ, आज मैं आपको ठारा जार के प्राइज स्मार्टफून आपको सब कुछ मतलब बताऊंगा इस वीडियो में तो वीडियो को पूरा देखना स्केप और मत करना प्लस वीडियो के एंड में मैं आपको कंक्लूजन भी बताता हूँ कि कौन सा स्मार्टफून आपके लिए बैस्त होने वाला तो उसको मिसाओड मत की सबसे पेसिफिकेशन की बात करते है आपको यह रीकिए यह लागि डेखने स्क्व etiquette चेंगे स्मार्टफून देखने को मिलता है 6GB RAM के साथ 8GB RAM के साथ storage वेड़ेड आपको different देखने को मिल जाता है core camera setup देखने को मिल जाता है 48MP के साथ 4K वीडियो शूट आप कर सकते हो 20MP की selfie मिल जाती है 5160 ms की battery देखने को मिल जाते 33W का fast charger मिल जाता है तीन कल्स में देखने को मिलता है Poco X3 Pro तो यहर में स्पेस्लिकेशन मैंने आपको पुता दिया Poco X3 Pro के अभी बात करते हैं कि यह smartphone के लोगों को लेना चाहिए तो भी अगर आपने gaming करने है multi-dasking करने है आप सभी के लिए perfect deal होने वाला है अगर आप Poco लवरो आप इस smartphone के और जा सकते हो अगर आपको वेड़ा 18000-19000 है इस प्रेजरीज में आपको यह smartphone देखने को मिल जाता है Samsung Galaxy M31S दूसरी आता है Samsung Galaxy M51 तो सबसे पहले बात करते है Samsung Galaxy M31S की तो मैं आपको बता देना चाहते हूँ यह smartphone आपको लाइक 18000 की प्रेजरीज में देखने को मिल जाता है लेकिन अगर आपका वेड़े 20,000 है 20,000 से भी अपर सोड़ा सा जा सकता है तो मैं आपको recommend करना जाता हूँ कि Samsung Galaxy M51 आपके लिए perfect deal होने वाला because उसमें आपको 7,000 mAh की बैटरी मिल जाती Super AMOLED display मिल जाती है अगर आपने gaming करनी है तो Samsung Galaxy M51 आपके लिए best deal होने वाला मैं दोनों की main specification की बात आपके कर लेता हूँ तो सबसे पहले बात करते है Samsung Galaxy M31S की मैं जल्दी जल्दी में बताऊंगा because video का length ज्यादा हो जाएगा ठीक है तो July 2020 model देखने को मिल जाता है दो colors में देखने को मिलेगा black color में and blue color में आपको Super AMOLED display देखने को मिल जाते है जो की Gorilla Glass 3 की protection के साथ आती है chipset की बात करूँ आपको 4K video option देखने को मिल जाता है अगर मैं selfie की बात करूँ आपको 32 megapixel की selfie मिल जाती है selfie में भी आपको 4K video option देखने को मिल जाता है 6000 mAh की battery मिल जाती है 33 work of hour charging मिल जाता है reverse charging भी sport करता है fingerprint plus face unlock बगारा भी देखने को मिल जाता है अभी मैं specification आपको बताने लगा हूँ Samsung Galaxy M51 के तो आपको August 2020 model देखने को मिलेगा आपको Super AMOLED display मिल जाती है जो की Gorilla Glass 3 की protection के साथ आती है 7,000 mAh की battery मिल जाती है इस price range में आपको 7,000 mAh की battery किसी smartphone में नहीं देखने को मिलेगा अगर आपको big battery चाहिए यह smartphone आपके लिए best deal होने वाला है 25 वाड के आपको fast charging मिल जाती है roast charging भी sport करता है तीन colors में देखने को मिलता है black color में blue color में and white color में minus point की बात करूँ आपको like plastic frame में देखने को मिलेगा तो case डाल करी use करना पड़ेगा Samsung Galaxy M51 को तो यह main specification मैंने आपको बता दिया Samsung Galaxy M31S के भी and मैंने आपको बता दिया Samsung Galaxy M51 के भी अगर आपका budget 20-21,000 हो जाता है अगर आपको big pantry चाहिए अच्छी display चाहिए अच्छी design चाहिए आपके लिए पोफ़ेटी लोने वाला Samsung Galaxy M31S आपस स्मार्टफून के और जाज रगते हो आगे बात करते हैं नम्ब थ्री की नम्ब थ्री की बात करूँ नम्ब थ्री पर यार मैंने रखा मोटो जी 16 को अगर इस स्मार्टफून की बात करूँ मैं सीधा ही स्पैसिफिकेशन की सबसे पहले बात करता हूँ आपको लाइक अगर मैं इसके स्पैसिफिकेशन की बात को आपको 17-18,000 के प्राइज रेंज में Moto G16 देखने को मिल जाता है आपको IPS LCD देखने को मिलेगी जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलता है आपको Snapdragon 732G देखने को मिल जाता है अगर आपने गेमिंग करनी है तो Moto G16 भी आपके लिए बैस्ट दील होने वाला आप इस स्मार्टफोन के और भी जा सकते हो आपको सिर्फ एक वीडियो में स्मार्टफोन ये देखने को मिलता है 6GB RAM के साथ प्लस आपको 128GB स्टोरीज मिल जागी मैंने आपको बता दिया अभी बात करते है कि ये स्मार्टफोन किन लोगों को लेना चाहिए अगर आप Moto Lover अगर आपने gaming करनी अगर आपने multi-dasking करनी अच्छी display जाए उसके बाद बाद अगर आपको big battery जाए आप सभी के लिए ये जो स्मार्टफोन है best deal हो सकता है आप जा सकते हैं Moto G16 के और एक बार इसको भी आप च्यागूड करने अगर आप च्यागूड करना चाहते हो जो जो लिंक है जो बाइंग लिंक है वो description box में प्रवाइड किया हुआ है तो च्यागूड कर लेने जल्दी जल्दी वोड़ाओ तो मिस आउड करी जा रहा हूँ तो उसके लिए मैं पहले आपको sorry बोल देता हूँ ठीक है आँगे बात करते है नंबर टू की बात करें नंबर टू की बात करें नंबर टू पर यार मैंने रख्था रियल्मी 8 प्रो को अगर इस स्मार्टफोन की बात करूँ तो सबसे पहले इसका डिजाइन लुक वगर आपको पसंद आने वाल है एंड ये आपको 18-19,000 के प्राइज रेंज में देखने को मिल जाता 4500 अमेज की बैटरी देखने को मिल जाते है, 50W की fast charging मिल जाते है, reverse charging प्रोट नहीं करता, 4 colors में आपको देखने को मिलेगा realme 8 pro तो यहार में स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया Realme 8 Pro के अगर आपने इस स्मार्टफोन क्या हो जाना आपने इस स्मार्टफोन के और भी जा सकते हो इसका भी जो बाइंक लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में परवाइड किया हुआ है अगर आप पर Realme लवरो गिमिंग करना जाते हो अच्छा कैमरा चाहिए आपके लिए बैस दिली लिए हो सकती है Realme 8 Pro आप इस स्मार्टफोन के और जा सकते हो आगे बात करते हैं No.1 की No.1 की बात करो No.1 पर यार मैंने रखा Redmi Note 10 Pro को या Redmi Note 10 Pro Max को इन दोनों स्मार्टफोन में से जो भी आपको सही लगता है आप जा सकते हो मैं आपको स्पैस्फिकेशन बताऊंगा Redmi Note 10 Pro Max की तो मार्च 2021 देखने को मिल जाता है 6.67 इच की Super AMOLED डिस्प्ले मिल जाते है डिस्प्ले को अरटी बहुत सही है जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिल जाते है प्लस आपको Gorilla Glass 5Q protection मिल जाते है IP 53 rating मिल जाती है चिप सेट की बात करूँ अबलता है Redmi Note 10 Pro Max तो यार मेन स्पेस्फिकेशन मैंने आपको बता दिया Redmi Note 10 Pro Max की अगर आपने इस स्मार्टफून की हो जाना है आप जा सकते है तो यार अभी मैंने आपको Top 5 स्मार्टफून बता दिये Conclusion की बात सीधा कर लेता हूं तो यार अगर मेरा budget होता 18,000-19,000 तो इस price range में मैं जाता है Redmi Note 10 Pro Max की यार पास तो अगर आपने भी जाना है आप जा सकते हो लेकिन अगर मेरा budget होता 20,000 जब 20,000 से थोड़ा से एक्स्रा मैं जा सकता तो मैं सच में जाता Samsung Galaxy M51 की या ठीक है उसक जो chipset है बहुत अगरा long battery मिल जाती है अच्छी display अच्छा डिजाइन लुक को वेरा भी बहुत ही ज्यादा अपर है अगर आपने वह नहीं लेना तो Redmi Note 10 Pro Max या Redmi Note 10 Pro Max Pro जो है वह आपके लिए best लोने वाला है आप इन दोनों smartphone में से जो भी लेना चाहते हो आप ले सकते हो ल दोस्तों को भी देना दोस्तों के भी दोस्तों को भी देना उनको भी कहते हैं कि चान को करने सब्सक्राइब वीडियो को करते लाइक और Instagram पर को लेख लेख वालो लिंक वगर आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को मेल जागा चावर कर लेना एड़ अगर मेने नाक्स वीडियों में वीडियों को साथ तेंक यू